नमस्कार मित्रों, मैं राहुल शर्मा, साइंस अध्यापक, आज आपके सामने एक नए टॉपिक के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं। टॉपिक का नाम है अपना एक नया टॉपिक जिसका नाम है भोजन। तो आज टॉपिक के बारे में सबसे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, देखिए बचपन में जब आप साइंस पढ़ा करते थे छोटी कक्षाओं में, छठी सातवीं आठवीं कक्षाओं में, तो उस समय आप क्या करते थे कि साइड में एक मतलब छोटा चैप्टर आता था संतुलित भोजन, बैलेंस डाइट से रिलेटेड, और आप इसको थोड़ा सा मतलब हल्के में लेके छोड़ दिया करते थे। लेकिन आज के समय में कंपटीशन एग्जाम्स की दृष्टि से यदि देखें तो साइंस का एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक इसको माना जाता है। यानी आप राजस्थान लेवल की कोई भी एग्जाम दे रहे हैं या फिर आप सेंट्रल लेवल की कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, हर परीक्षा में ये चैप्टर बड़ा ही महत्व रखता है, बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर माना जाता है। और आज अपन इसी चैप्टर के ऊपर चर्चा करेंगे। तो ध्यान से सुनिए मेरे मित्रों, आज अपना जो चैप्टर है भोजन, आज अपन उसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले यदि अपन बात करें भोजन की, तो ध्यान रखना भोजन जो होता है उसे अपन दो रूपों में बांट सकते हैं। एक तरफ अपन कह सकते हैं जिसे अपन कहेंगे संतुलित भोजन, संतुलित भोजन, और एक अपन कह सकते हैं असंतुलित भोजन। यदि बात करें संतुलित भोजन की, तो देखिए यदि आप संतुलित भोजन करते हैं, ऐसा भोजन जिसमें सारे पोषक तत्व, न्यूट्रिएंट्स सारे मौजूद हैं और वो आप संतुलित मात्रा में डेली खा रहे हैं, डेली आप अपने भोजन में उन चीज़ों को शामिल कर रहे हैं जिनसे कि आपको स्वस्थ रह, आपके शरीर को पोषक तत्व मिलते हैं या उन चीज़ों से आपका शरीर स्वस्थ रह सकता है, तो इस तरह का भोजन करने से आप स्वस्थ रहेंगे, हेल्दी रहेंगे एकदम। लेकिन यदि आप असंतुलित भोजन कर रहे हैं, यानी आपके भोजन में पोषक तत्वों की कमी है, तो इस तरह का भोजन करने से आपके शरीर में कुछ बीमारियां हो सकती हैं, कुछ रोग हो सकते हैं, और उन्हें अपन कहते हैं कुपोषण। क्या कहेंगे भाइयों? कुपोषण कहेंगे मित्रों, कुपोषण। तो यदि आप संतुलित भोजन कर रहे हैं, यदि आपके भोजन में वो सारे पोषक तत्व, वो सारे न्यूट्रिएंट्स हैं जो आपको स्वस्थ रखने में, वो आपको हेल्दी रखने में सहायक हैं, तो इस प्रकार का भोजन कहलाएगा संतुलित भोजन। और यदि आपके भोजन में पोषक तत्वों की कमी है, आप उन चीज़ों को अपने खाने में शामिल नहीं कर पा रहे हैं, तो आपका जो भोजन है वो असंतुलित कहलाएगा और ऐसी स्थिति में आपको कुपोषण यानी कि कुछ बीमारियों का सामना भी करना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि कौन-कौन से पोषक तत्व हमें चाहिए। भाई आप जो खाना खा रहे हैं डेली, सुबह से लेकर शाम तक, दिन में दो तीन जितनी बार भी आप खाना खाते हैं, तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आपको अपने खाने में शामिल करनी है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि आप डेली जो भी खा रहे हैं, जो भी खा रहे हैं आप, चाहे आप रोटी खा रहे हैं, दाल खा रहे हैं, सब्जी खा रहे हैं, चावल खा रहे हैं, कोई मिठाई खा रहे हैं, कोई और कुछ भी खा रहे हैं, जो भी आप खा रहे हैं, उस खाने में जो अभी मैं चीज़ें लिखने जा रहा हूँ, जो मैं पोषक तत्व, जो न्यूट्रिएंट्स लिखने जा रहा हूँ, उस खाने में वो सारी की सारी चीज़ें होनी चाहिए। और यदि उस खाने में वो सारी चीज़ें हैं तो आप उसे संतुलित भोजन कहेंगे।
यदि उनकी एक संतुलित मात्रा है तो। और यदि ऐसा नहीं है तो मित्रों आप कुपोषण के शिकार हो सकते हैं, यानी आपके शरीर में कुछ परेशानियां, कुछ बीमारियां हो सकती हैं। तो संतुलित भोजन की जब हम बात करेंगे तो संतुलित भोजन में कौन-कौन से पोषक तत्व शामिल होते हैं। देखिए, संतुलित भोजन की बात करें तो सबसे पहले नंबर पे आता है संतुलित भोजन में, और उसका नाम है कार्बोहाइड्रेट। क्या नाम है मेरे मित्रों? कार्बोहाइड्रेट। बात करें कार्बोहाइड्रेट के बाद दूसरे नंबर पे, तो कार्बोहाइड्रेट की बात करते हैं, बात, बात करेंगे अपन प्रोटीन। उसके बाद बात करें तीसरे नंबर पे आता है वसा, या इसी को कहा कहा जा सकता है लिपिड। क्या कह सकते हैं इसे? लिपिड। फोर्थ नंबर पे बात करें तो बात करेंगे विटामिन्स की। आगे बात करें, अगले नंबर पे आते हैं कुछ खनिज लवण यानी कि मिनरल्स। अगले नंबर पे बात करें, आपने यदि नाम सुना हो जल, इसका फॉर्मूला भी मैं आपके सामने यहाँ पे लिख देता हूँ एच टू ओ, ठीक है। और सातवें नंबर पे बात करें तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ रेशे या फाइबर्स, कुछ जगहों पर इसे रुक्षांश भी कहा जाता है, रुक्षांश। ठीक है मित्रों, तो आज संतुलित भोजन के अंदर हमने इन चीज़ों को पढ़ा। और आज के लिए एक महत्वपूर्ण चीज़ और ध्यान से सुनिए, यदि मैं आपको आज बताना चाहूँ तो देखिए आज साइंस के लिए एक बहुत अच्छी चीज़ कि आपने एक बीमारी का नाम सुना होगा कोविड नाइन्टीन। ये एक वायरस से होने वाली बीमारी थी और आपको जैसा पता होगा इस बीमारी ने बहुत ज़्यादा परेशान किया हमें, इसने पूरे समाज को हिला करके रख दिया, ठीक है। तो ये जो बीमारी थी ये एक वायरस की वजह से हुई और उस वायरस का पूरा नाम था SARS CoV two, severe acute respiratory syndrome corona virus two. धन्यवाद मित्रों।